बताओ कि क्या लग रहा है आज के मुकाबले में शाहीन शाह अफरीदी फाइफर लेगा क्या? बहुत सारे लोग जो है उनको लंगड़ा बोल रहे थे, ये बोल रहे थे, वो बोल रहे थे, लेकिन आखिरकार शाहीन शाह अफरीदी ने दिखाया यार आप जिस तरीके से उन्होंने बल्लेबाजी की है, गजब की, सॉरी गेंदबाजी की है, आज शुरुआती का जो उनका स्पेल रहा है वो गजब का रहा है, तीन विकेट निकाले हैं। और जब आपके पास प्राइम बॉलर हो, जब आपके पास मेन गेंदबाज हो, जब आपके पास दुनिया का सबसे बेहतरीन गेंदबाज हो, द ईगल के नाम से जो जाना जाना जाता हो, तो उनकी भी ये जिम्मेदारी बन जाती है कि अपनी टीम के लिए मैं खड़ा उतरूं, अपने कप्तान के लिए मैं खड़ा उतरूं। और मैं याद कीजिए, मैंने एक पहला वीडियो भी किया था और उसमें मैंने ये बताया था कि देखो बाबर आजम की ना मेन हथियार जो उनका है ना वो है शाहीन शाह अफरीदी, और शाहीन शाह अफरीदी लंबे समय से टीम के पास नहीं थे और बाबर आजम उनको मिस कर रहे थे। यार मोहम्मद अली और मीर हमजा जैसे गेंदबाजों से आप गेंदबाजी करा रहे हो पिंडी के फट्टा विकेट पे, तो मार तो खानी ही है। मोहम्मद वसीम जूनियर आपके थे, लेकिन अब जो है ना आपके पास शाहीन शाह अफरीदी लौट आए हैं, नसीम शाह है, हसन अली बैठे हुए हैं, तो ऐसे में जिम्मेदारी बनती है इन इन सारे गेंदबाजों को कि जो एक साल का सूखा है, जो एक साल से आपने आ, मुकाबले नहीं जीते हैं, सीरीज नहीं जीते हैं, तो आप अपने कप्तान के लिए खड़े उतरो। और इसी वजह से इसी वजह से जो है आज शाहीन शाह अफरीदी ने शुरुआती स्पेल में ही दिखा दिया। मेरे ख्याल से कराची मीडिया माफिया का पेट दर्द कर रहा होगा, वो लोग तो यही चाह रहे थे कि भाई किसी तरीके से जो है आज पाकिस्तान खराब प्रदर्शन करे, उनके पास जो है बोलने का मौका भी आए, लेकिन शाहीन शाह अफरीदी ने बोलने का मौका नहीं दिया। तो बहुत सारे लोगों की ना दुकान बंद होने वाली है अगर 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 शाहीन शाह अफरीदी अच्छी गेंदबाजी और आगे सीरीज में करते हैं या फिर पाकिस्तान की टीम जीतती है। कराची मीडिया माफिया कभी भी नहीं चाहेगी कि उनकी टीम जो है मुकाबला जीते, क्योंकि उनका दुकान यही चल रहा है कि भाई बाबर आजम को कब कप्तानी से हटाना है, इसको कब कप्तानी से हटाना है और कब उनको जो है कप्तान को जो है कप्तान बनाना है। तो ये तमाम चीज़ें जो है वो चलती रहती है। लेकिन वही है कि शाहीन शाहीन शाह अफरीदी अपने नाम के अकॉर्डिंग आज उन्होंने गेंदबाजी की है। बहरहाल इस समय जो क्रीज पर उतरे हुए वो है धनंजय डिसिल्वा, यार बहुत तगड़ा ऑलराउंडर है ये बंदा, और एंजेलो मैथ्यूज है उतरे हुए। एंजेलो मैथ्यूज का भी बल्ला क्या मतलब लंबे समय से खेले नहीं है, सिर्फ टेस्ट क्रिकेट ही खेल रहे थे। एंजेलो मैथ्यूज पर भी काफ़ी कुछ निर्भर करेगा, लेकिन इन दोनों अगर खिलाड़ी को आप जल्दी ही आउट कर लेते हैं ना तो मेरे ख्याल से श्रीलंका टीम जो वो बैकफुट पर नजर आ जाएगा, बहुत जल्दी ही बैकफुट पर आ जाएगा। और तब आपके पास एडवांटेज है कि मैं उन एडवांटेज ये है कि आप जल्दी से जो है इनके खिलाड़ियों को आउट करके, मुझे ये लग रहा है दोस्त, मुझे ये लग रहा है कि आज जो है कहीं ना कहीं पाकिस्तान टीम को बल्लेबाजी करनी पड़ेगी। मुझे ऐसा लग रहा है पाकिस्तान टीम जो है आज बल्लेबाजी करनी पड़ेगी और हो सकता है कि बाबर आजम को भी बल्लेबाजी करने के लिए आना पड़े, लेकिन आप लोग चाहेंगे नहीं क्योंकि शान मसूद ने लास्ट जो वार्म अप मैच था उसमें गजब की उन्होंने बल्लेबाजी की थी, एकदम बैट बॉल क्रिकेट खेल रहे थे, लेकिन वैसा क्रिकेट आप इस मुकाबले में नहीं देखने वाले हैं क्योंकि चलो प्रैक्टिस मैच है, वहाँ पे आपके पास खुलने का मौका है। लेकिन कहा यह गया है मिक्की ऑथर की तरफ से कि यार हम लोगों को जो है ना एक इंटेंट दिखाना पड़ेगा, एक बढ़िया अप्रोच के साथ बल्लेबाजी करनी पड़ेगी और जब आप बढ़िया अप्रोच के साथ बल्लेबाजी करेंगे ना तो सब चीज़ पॉजिटिव होता जाता है। अब पॉजिटिव अगर होगा तो ये पाकिस्तान टीम के लिए ज़्यादा बेहतर होगा। और बाबर आजम पर जिन पर कप्तानी के लगातार सवाल खड़े होते रहे कि भाई आप कप्तानी में ऐसा, और दूसरी बात यह भी ना कि यार डब्ल्यूटीसी का ये नया साइकिल है और डब्ल्यूटीसी के इस नए साइकिल में हर कोई चाहेगा कि यार हमारी टीम जो है मुकाबला जीते। अब इंडियन टीम ने बल्लेबाजी की, गेंदबाजी की और हम लोगों ने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, चाहे जैसा भी हो, हम लोग वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ शानदार प्रदर्शन किया, अश्विन ने बारह विकेट झटके, हमारे गेंदबाजों ने निपटा दिया और हम लोगों ने डब्ल्यूटीसी के लिए जो है पॉइंट हासिल कर लिया है। अब पाकिस्तान की टीम को भी अगर डब्ल्यूटीसी के फाइनल में पहुंचना है तो भाई आपको भी पॉइंट हासिल करने पड़ेंगे। मैं तो हमेशा चाहता हूं कि यार हिंदुस्तान और पाकिस्तान का मुकाबला जो है डब्ल्यूटीसी का एक फाइनल में तो हो ही जाना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान को कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। यार पाकिस्तान की टीम रेड बॉल फॉर्मेट में कमाल की टीम है, बहुत ज़बरदस्त टीम है, लेकिन जब red ball sorry white ball में ज़बरदस्त टीम है, लेकिन जब रेड बॉल क्रिकेट की बात आती है तो कहीं ना कहीं उसमें पिछड़ी नज़र आती है। इसके पीछे की बात यह है कि सिर्फ बाबर आजम ही है जो कंसिस्टेंट रहते हैं और रन्स बनाते रहते हैं। कप्तानी की बात अगर किया जाए तो कप्तानी उन्होंने वाइट बॉल फॉर्मेट में बहुत अच्छी कप्तानी की है, लेकिन रेड बॉल में उनको प्रूव करना ज़रूरी है, ना सिर्फ एज ए बैट्समैन के तौर पे बल्कि एज ए कैप्टन के भी तौर पे। तो हम तो यही कहेंगे कि भाई best of luck king Babar Azam, आप रन्स बनाओ यार, अपनी टीम को मैचेज जिताओ और डब्ल्यूटीसी के फाइनल में इंडिया के साथ आपका मुकाबला हो तब तो और मज़ा आने वाला है। ये देखिए बगल में ये बाबर आजम है ना। तो जितने भी लोग अभी हमें देख रहे हैं भाई, आपसे एक रिक्वेस्ट है, जो कमेंट बॉक्स के ऊपर में जो एक लिंक मैंने डाला हुआ है उस लिंक पे आप क्लिक करें और जल्दी से एक काम कर दें। अगर आप अविनाश भाई को चाहते हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं, तो जल्दी से एक काम कर दें आप। काम यह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे इस चैनल को भी और उस चैनल को भी जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। और आज जो है हमें हज़ार सब्सक्राइबर अपने नए चैनल पे चाहिए, हज़ार सब्सक्राइबर अपने नए चैनल पे चाहिए ही चाहिए और आप लोग दिलाने वाले हैं, तो जल्दी से। बहरहाल अभी आ, कमेंट में जो है एकदम वॉर चल रहा है, थर्ड वर्ल्ड वॉर चल रहा है। कोई इधर रोहित शर्मा का फ़ैन गाली दे रहा है, कोई उधर एक सौ बावन जीरो बोल रहा है, कोई उधर एक, एकदम से छत्तीस बोल रहा है, कोई इधर से दस विकेट बोल रहा है, फलाना फलाना। यार तुम लोग ना मतलब सुधरोगे नहीं, जब भी होता है लड़ाई करता है, जब भी होता है लड़ाई कर रहे हो। लेकिन come here to have a lunch. यार अभी मोहम्मद भाई अभी लंच तो मैंने किया नहीं है और लंच करने के लिए जाने के लिए मुझे बहुत दूर जाना पड़ेगा, पाकिस्तान यहाँ पे नहीं है, और तब तक मैं अगर मैं कुछ खाया नहीं तो मैं तो भूखा मर।